नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जो भी बोलते हैं बिना लाग लपेट के बोलते हैं। वो इस बात की परवाह नहीं करते कि इस पर लोगों की प्रतिक्रिया क्या होगी, लोग किस तरह से सोचेंगे। जो बात उनको सही लगती है वो बोलते हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जजमेंट यानी फैसला ही क्यों ना हो। arvind kejriwal के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर उनसे एक सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि बहुत से लोगों का मानना है कि ये एक्सेप्शन किया गया, उनको जो है स्पेशल ट्रीटमेंट दिया गया। ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर एक तरह की कड़ी टिप्पणी है और ये बात ऐसी है जो करोड़ों लोगों के मन में थी, जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जिसकी अभिव्यक्ति की, और इससे लोगों को थोड़ा सेटिस्फैक्शन मिला होगा, थोड़ा संतोष हुआ होगा कि कोई हमारी बात को मानने को कहने के लिए तैयार है। जिस तरह से arvind kejriwal के मामले में मेरा भी मानना है कि एक्सेप्शन किया, अपवाद स्वरूप जो है जिस तरह से उनको अंतरिम बेल दी गई एक विशेष परिस्थिति में। हालांकि कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई थी, arvind kejriwal की जो याचिका है कि उनकी गिरफ्तारी ईडी ने जो की वो गैर कानूनी थी, उस पर सुनवाई चल रही। उस सुनवाई के दौरान एसजी यानी सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने मुद्दा उठाया arvind kejriwal के बयान का कि वो रैलियों में अपने भाषणों में कह रहे हैं कि अगर आप हमारी पार्टी को वोट देंगे तो 2 जून को मुझे जेल नहीं जाना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि ये जो है अदालत की अवमानना है, ये सिस्टम पर एक तरह का तमाचा है, इस तरह का बयान देना, और जिस तरह की शर्तें हैं उनकी अंतरिम जमानत की, उसका भी ये उल्लंघन है। लेकिन जस्टिस संजीव खन्ना ने जो बेंच पर सुनवाई कर रहे थे, उन्होंने इसे मानने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि वो कुछ भी कहते रहें, हम उसका जो है संज्ञान नहीं लेते। हमारा जो फैसला है कब तक उन्हें जो है जमानत पर रहना है, कब सरेंडर करना है, यानी 1 जून तक उनको अंतरिम जमानत मिली है, 2 जून को उनको सरेंडर करना है, ये हमारी तरफ से इतना ही है। और हमारे फैसले का जो है वो जब तक कानून का राज चलेगा तब तक हमारे फैसले का पालन होगा, हमारे लिए यही महत्व रखता है। बाकी वो क्या बोलते हैं, हालांकि बाद में उन्होंने कहा कि हम सोचते हैं कि अच्छा होता कि वो ये न बोलते, लेकिन अभिषेक मनु सिंघवी ने उस पर ऐतराज़ करते हुए जो है केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का नाम लिए बिना कहा, अगर तुषार मेहता जो है इस मामले में एफिडेविट दायर करेंगे तो वो भी जवाब में एफिडेविट दायर करेंगे और इसमें वो मुद्दा उठाएंगे केंद्र के एक वरिष्ठ मंत्री की टिप्पणी जो इस बारे में सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उस पर।
इस पर जस्टिस संजीव खन्ना ने कहा, अपने जजमेंट के क्रिटिसिज्म का, आलोचना का स्वागत करते हैं। लोगों की राय अलग अलग हो सकती है और किसी को भी अलग अपनी राय व्यक्त करने का अधिकार है, उससे हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हमको जो उस समय उचित लगा वो हमने किया। लेकिन सवाल ये है कि arvind kejriwal के मामले में ही ये उचित क्यों लगा? ये एक सवाल है। बात इसकी नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला क्या दिया, बात इसकी भी नहीं है कि उससे arvind kejriwal को अनड्यू एडवांटेज मिला दूसरे लोगों की तुलना में, या ख़ास तौर से अगर कहें तो hemantsoren की तुलना में या दूसरे जो बंदी हैं उनकी तुलना में। बात वहीं तक सीमित नहीं है। बात इसकी है कि एक व्यक्ति के लिए ये विशेष रियायत क्यों? arvind kejriwal में ऐसा क्या है, ऐसी क्या खास बात है? उनके जेल में रहने से ऐसा कौन सा आसमान टूट पड़ने वाला था? अगर वो चुनाव प्रचार के लिए नहीं निकलते, उनको निकलने का मौका नहीं मिलता, उनको अंतरिम जमानत नहीं मिलती, तो क्या हो जाता? क्या पूरी चुनाव प्रक्रिया जो है वो विशिएट हो जाती? क्या पूरी चुनाव प्रक्रिया पर संदेह पैदा हो जाता? ऐसा तो है नहीं कि पहली बार ऐसा हो रहा हो कि कोई नेता जेल में है और उसकी पार्टी चुनाव लड़ रही है। खुद लोग जेल में रहकर चुनाव लड़ते हैं, उनको जो है चुनाव प्रचार की परमिशन नहीं मिलती, बाहर निकलने की इजाज़त नहीं मिलती। arvind kejriwal में ऐसा क्या है? और ये सवाल इसलिए उठता है कि उनकी गिरफ्तारी पर जिस तरह से अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की ओर से प्रतिक्रिया आई, उसे लेकर और ज़्यादा चिंता होती है कि आखिर कुछ तो है। arvind kejriwal और hemantsoren का केस लगभग एक जैसा होते हुए भी दोनों के साथ अलग-अलग बर्ताव हमारे देश की सर्वोच्च अदालत ने क्यों किया? और केंद्रीय गृह मंत्री amit shah अगर ये बात कह रहे हैं तो आप मानकर चलिए कि बहुत सोच समझकर, बहुत नाप तौल कर बोल रहे हैं। वो जानते हैं कि इसका मतलब क्या है, वो जानते हैं कि इसका नतीजा क्या होगा, वो जानते हैं कि वो जो बात कह रहे हैं उसका असर क्या होगा, किन लोगों पर होगा और कहाँ तक होगा। इन सब मुद्दों को ध्यान में रखने के बाद उन्होंने ये टिप्पणी की है, तो बड़ी सोची समझी टिप्पणी है। इस पर सुप्रीम कोर्ट को विचार करना चाहिए। और गृहमंत्री ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट को अधिकार है कानून की व्याख्या करने का, उस पर कोई एतराज़ नहीं कर सकता। लेकिन arvind kejriwal के मामले में बहुत से लोगों को लगता है कि उनके साथ विशेष बर्ताव किया गया, उनको विशेष रियायत दी गई। अब ये बात मेरा मानना है कि करोड़ों लोगों के मन में है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। मामला ये केवल arvind kejriwal तक सीमित नहीं है या किसी और से तुलना, जो hemantsoren से मैंने तुलना की वहाँ तक सीमित नहीं है। सवाल ये है कि कानून क्या सबके लिए बराबर है? क्या सुप्रीम कोर्ट की नज़र में, संविधान की नज़र में सारे लोग एक समान हैं? संविधान तो यही कहता है।
कि हर व्यक्ति का अधिकार समान है, कानून के सामने सब बराबर हैं। लेकिन अरविंद केजरीवाल के मामले में ऐसा लगता है कि वो फर्स्ट अमंग इक्वल जो कहा जाता है कई मामलों में होता है, वो उस तरह का मामला है। उनके लिए विशेष परिस्थितियां पैदा की जाती हैं, उनके लिए विशेष तर्क गढ़े जाते हैं, उसके आधार पर उनके बारे में फैसला होता है। सवाल यह है कि अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने यह तय नहीं किया कि उनकी गिरफ्तारी कानूनी है या गैर कानूनी है। सुप्रीम कोर्ट चाहता तो ये फैसला करने के बाद उनकी ज़मानत के बारे में कोई फैसला देता। अगर गिरफ्तारी ही उनकी वैध नहीं है तो फिर ज़मानत देने न देने का प्रश्न नहीं उठता। और अगर उनकी गिरफ्तारी वैध है, कानून सम्मत है, तो फिर उनको पीएमएलए केस में किस आधार पर रियायत दी जा रही है? क्या अपराधी की राजनीतिक पृष्ठभूमि देखकर उसको बेल देने या न देने का फैसला होगा? क्या ये मुद्दा, ये फैसला जो है आने वाले समय में नज़ीर बनेगा? क्योंकि एक मामले में अगर आप इस आधार पर फैसला करते हैं तो दूसरे मामलों में भी इस तरह की परिस्थितियां हो सकती हैं। अब ये भी प्रश्न उठ सकता है, झारखंड मुक्ति मोर्चा के लोगों के मन में आ सकता है, हेमंत सोरेन के भी मन में आ सकता है कि अगर मैंने भी इस्तीफा न दिया होता तो क्या मेरे साथ भी इस तरह का फैसला आता? ऐसे सवालिया निशान सुप्रीम कोर्ट की प्रतिष्ठा को धूमिल करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस जिन्होंने ये फैसला दिया, दीपांकर दत्ता और संजीव खन्ना, उनकी नीयत में कोई खोट था या वो जानबूझकर कोई अरविंद केजरीवाल का पक्ष लेने के लिए वहां बेंच में थे, लेकिन उनके फैसले से ध्वनि यही निकलती है कि अरविंद केजरीवाल के लिए विशेष परिस्थितियां बनाई गईं, उनके लिए विशेष रियायत का इंतजाम किया गया। न्यायाधीश का काम केवल न्याय करना ही नहीं है, उसको न्याय करते हुए दिखना भी चाहिए। अरविंद केजरीवाल के मामले में सुप्रीम कोर्ट की इस बेंच का जो फैसला है वो न्याय करते हुए दिखता नहीं है। तर्क भले ही देखिए, सुप्रीम कोर्ट के जज हैं तो विद्वान हैं, उनको संविधान की जानकारी है, कानून की जानकारी है, कानून के तमाम वो पेंच निकाल सकते हैं, तकनीकी तर्क दे सकते हैं कि इस आधार पर उनको दी गई जमानत बाकी मामलों से किस तरह से वो भिन्न है, वो सब है। लेकिन एक चीज़ होती है पब्लिक परसेप्शन। ये ठीक है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला पर पब्लिक परसेप्शन के आधार पर नहीं हो सकता, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि उसके फैसले से पब्लिक परसेप्शन क्या बनेगा। और ये पब्लिक परसेप्शन केवल राजनीति के आधार पर बने या ना बने उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, फैसले के आधार पर, फैसले की गुणवत्ता को लेकर उस पर जब सवाल उठता है, उसको लेकर सवाल भी ना उठे, मन में संदेह होता है कि नहीं ये ठीक तो नहीं हुआ, ये ऐसा नहीं होना चाहिए, तो ये सुप्रीम कोर्ट की क्रेडिबिलिटी को कम करता है।
अब ये बात ठीक है कि जजेस ये बात कभी स्वीकार नहीं करेंगे कि वो पब्लिक ओपिनियन के दबाव में कोई फैसला करते हैं या पब्लिक ओपिनियन के दबाव में जो है वो अपने फैसले को बदलेंगे या उस पर पुनर्विचार करेंगे या अलग तरह से अगली बार फैसला देंगे। वो ऐसा नहीं करते, उन्हें ऐसा करना भी नहीं चाहिए। उन्हें संविधान की व्याख्या करनी चाहिए, उन्हें संविधान के मुताबिक जो है वो फैसला देना चाहिए। लेकिन ये बात ज़रूर सोचना चाहिए कि उनका फैसला भविष्य में नज़ीर बनेगा, उदाहरण बनेगा। तो क्या वो सही उदाहरण जो है पेश कर रहे हैं? क्या इस तरह के मामलों में इस तरह अंतरिम जमानत देने का फैसला एक व्यक्ति जो भ्रष्टाचार का आरोपी है, व्यक्ति ही नहीं उसकी पूरी पार्टी के खिलाफ इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट कह रहा है कि उसको आरोपी बनाएंगे। हाईकोर्ट में अभी दो दिन पहले कहा है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने, जिसकी जो है ईमानदारी पर संदेह है, जिस पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं, उस पार्टी के नेता को चुनाव प्रचार की इजाज़त देकर और एक्सेप्शन बनाकर, विशेष छूट देकर आखिर क्या संदेश देना चाहता है सुप्रीम कोर्ट? ये सवाल लोगों के मन में है और ये सवाल हमेशा लोगों के मन में बना रहेगा, क्योंकि arvind kejriwal को जिस तरह की रियायत मिली है उस तरह की रियायत किसी और को क्यों नहीं मिली, ये लोगों के मन में सवाल है। और मैं बार-बार कोट कर रहा हूँ hemantsoren का नाम, उनका मामला भी लगभग इसी तरह का था। वो भी भ्रष्टाचार के आरोप में, पीएमएलए के आरोप में जो है वो जेल में बंद हैं, वो भी मुख्यमंत्री थे। और मैंने पहले कहा था कि उन्होंने नैतिकता दिखाई और गिरफ्तारी से पहले इस्तीफा दे दिया, शायद यही उनकी गलती थी। इस बात को कंसीडर क्यों नहीं किया hemantsoren के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने? और arvind kejriwal के मामले में इस बात को कंसीडर क्यों नहीं किया कि भ्रष्टाचार का इतना गंभीर आरोप लगने के बाद, ये तय होने के बाद कि वो जेल से सरकार नहीं चला सकते, फिर भी वो मुख्यमंत्री पद पर बने हुए हैं, उस पर कोई फैसला तो बहुत दूर की बात है, कोई टिप्पणी भी नहीं की सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट खुद ही कह रहा है कि अंतरिम जमानत देंगे तो वो मुख्यमंत्री के रूप में काम नहीं कर सकते हैं। तो जो व्यक्ति मुख्यमंत्री है और मुख्यमंत्री के रूप में काम नहीं कर सकता तो वो मुख्यमंत्री क्यों है, ये सवाल बार-बार उठता रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने इसके बारे में कुछ नहीं कहा कि क्यों एक मुख्यमंत्री को वो काम करने से रोक रहा है। अगर उसको चुनाव प्रचार की इजाज़त है, उसको प्रशासन चलाने की इजाज़त क्यों नहीं है? और प्रशासन ठप है अगर, तो उस हालत में क्या व्यवस्था होनी चाहिए? संविधान क्या कहता है, या संविधान की क्या नई व्याख्या करने की ज़रूरत है? क्या इस मामले में कोई विशेष फैसले पर पहुंचने की ज़रूरत है? इन मुद्दों पर भी सुप्रीम कोर्ट को जमानत देने से पहले विचार करना चाहिए था, लेकिन अब वो बात तो हो चुकी है और सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि इसके बारे में वो और कुछ नहीं सुनना चाहते, और जो लोग भी इसकी आलोचना कर रहे हैं उसका वो स्वागत करते हैं। अलग-अलग राय सबकी हो सकती है, ये बात सही है, लेकिन सवाल जो है वो ये उठना बंद नहीं होने वाले हैं।
और इस तरह के मामलों में जब किसी नेता को, खासतौर से रसूखदार व्यक्ति को समाज के, उसके लिए विशेष रियायत होती है, तो आम लोगों के मन में कानून और न्याय का जो शासन है उसके प्रति एक संदेह पैदा होता है। तो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से अरविंद केजरीवाल को रियायत मिली, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। मेरी चिंता का विषय यह है कि लोगों के मन में कानून और संविधान के शासन के प्रति संदेह पैदा हो रहा है कि विशेष लोगों के लिए कानून की अलग तरह से व्याख्या होती है और आम लोगों के लिए कानून की अलग तरह से व्याख्या होती है। ये नहीं होना चाहिए। अगर हो रहा है तो ये रुकना चाहिए और ये जिम्मेदारी और इसकी जवाबदेही सिर्फ और सिर्फ सर्वोच्च अदालत की है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।